अको बूर्माने मेरे वन क्यासे आप लोग आयो होग अच्छthen यह ना तो लास्ट निक्षा में हमने जी स्क्सेइन को ककफी डिटेल K SheStr city कर लिया था और उसका फर्मो buffer coffin कुछ कुछ कूश्चंश करेंगे क्या करेंगे इससे पहला को अपको पाइले रख चुके हैं है ना पहला कोश्ण आपका रादान किया हुआ है क्या कोश्ण देखें ध्यां से find the coordinate of the point अच्छा कोडिया अब गभाइड निकालना किसका पॉइंड निकालना विच डिवाइड का इस लाइन सीवेंट कर रहा है कितना रेशियों चार में इस पॉइंट का निकालना निकालना चो पॉइंट का निकालना निकालना चलिए आप इसको तो नॉर्मली बना सकते हैं एक फिगर कंशिडर कर लीजें एक पॉइंट पी है एक पॉइंट बी है एक टू कॉमा बाइट वाइट वह तो यहां पर आपका तो वैलू ही दिया हुआ है तो एक लाइन स्विल क्या ने आपका है यहां पर मांन प्रक्राइटा प्रक्राइट वालन पर जाता तो और सब्सक्राइट पॉइंट प्रक्राइब नहीं निकालना है ताहां पर एक A1-3, B4,-7, and Pxy, divide the line, in M ratio N, 3 ratio 4, तो आपको निकालना है xy, हाना, final करना है हमे, Pxy, तो चलिए, इसको निकालने के लिए, सबसे पहले हम एक काम करते हैं, हाना, सबको अच्छे से लिख लेते हैं, कि x1 by 1 कौन है, M और N कौन है, तो x1 का वैलू है, minus 1, by 1 का वैलू है, 3, x2 का वैलू है, 4, by 2 का वैलू है, minus 7, यह होगे, x1 by 1, x1 minus 1, 3, सही है, x2 4 हो गया, और by 2 हो गया हो, minus 7, n का वैलू है, 3, और by 2 का वैलू है, 4, इस तरह से इसको जरूर लिख लेज़े, ताकि आपको confusion कम हो, हाना, formula क्य क्या याद करने, कैसे लिखेगा, आप लिभाविजे, m, plus n, m plus n, लिख दीजे, यहां, x2 को पृट कर दीजे, x1 कर दीजे, यहां, x2 कर दीजे, x1 कर दीजे,That वाय, x2 में, x2 कर दीजे, just, n, x2 भ सूरा, x1, x1 minus 1, hell न, x2 put, यहां, x2 पूट कर दीजे, 6, जैसे, यहां य अच्छा बाई का वालू निकालते हैं, बाई, बाई क्या है, बाई भी हमारे पास क्या जागा, mx2, mby 2, nby 2, nby 1, 7 divided m, multipvel N, अब हम m का वेलू क्या लखते हैं, 3 by 2, minus 7, n का वेलू 4, by का वेलू 3, divide by 3 plus 4, जागा पास वागे, स्वाई, बाई बाई, स्टन यहाँ साध चाल यहाँ क्या आपको पास, सबसे पहले काम क्या किजेगा एक समय और इनको अच्छे रपन यहां पर लिख दीजेगा जानने कि फिगर में बना हुआ है यहां सभी कर सकते हैं इसको निखने में ज्यादा था यहां लेगा वह आपका रैडड़न है क्या लिखा हुआ है इन वाट रेश यो अच्छा यहां प्रदा करना या पर क्या हुआ है इन वाट रेशियो देगा क्यों पर में आपका रेशो डाकर रहा है प्यर बना के सम्झ है एक आप को इने टक्सी जौन कीजिए एक सेक्सी डिभाइट कर रा कौन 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 क्यों प्वाइटब को आपके पास है एक है फाइप कौमा सिछ ए और एक आपके पास टू कौमा मारेंस ठीट को इसी क्वाइट ना तो फाइब और सिख आपका फॉर्स को नहीं होगा और यह सब्सक्राइब और यह एक सक्षिस हमारा और इसको यह क्या कर रहा है आपर आपकर लेते हैं तरह से है थी हुए इसको मालनी है इसको मालनी अब यह हमारे पास यह क्या है हमारे पास यह हमारे पास एक सैक्सेस का प्ट कर रहा है कितना ratio में कट कर रहा है किसले है तो सबसे पहला बात बच्छो सब्सक्राइबल करते सब्सक्राइब आतिdesês प्रपोर्ट निख सकते हैं सब्सक्राइबल नुक्राइब आपको रेसियो नहीं पता है आपको चाहिए आपको चाहिए रेसियो निकालना तो सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब एक आपको चाहिए एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब नहीं पता है और टेंगी नहीं पता तो हम क्या करेंगे जो पता है पहले उस पर काम कर लें जो पता उसके काम कर लें यहाँ पर एक सक्षी डिवाइट कर रहें पॉइंट हमाल लिए हो लिख लो लिख 5, 6, and B, line segment, let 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 line segment A, B, is divided by x-axis, आइड पॉइंट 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 प्री च्वाइट यह पर लिख लागए पीच अब लिख लें जो पाता है उससी से फाइंड परेंगे ऐसे लिखना होता है ना था कर आगे लिए ओर्यंपर खुल पाहिए यह जूरू है अर यह कुछ नहीं है यह जूरू है यह कुछ नहीं डायटों नहीं नहीं पता लेकिन वाइवड नहीं 1 Y1 है मार पास 6 Divide by M पलस N इस अब इधर multiply हागा 0 minus 3M पलस 6N इसको इधर लिख देते हैं 3M divide by 6N यानि M upon N is equal to 6 upon 3 M upon N is equal to 6 upon 3 यानि जो आपका कड़ेगा वो आपका हो जागा M ratio N 2 ratio 1 आपके पास क्या आपके बाच्छो जो M ratio N होगा वो आपके पास हो जागा 2 ratio 1 यानि 2 ratio 1 में यह divide करेगा तो जो ratio आपके बाच्छो हमारे M ratio 1 के आगया 2 ratio 1 आगया चलिए तो आपके पास ratio निकल गया बाच्छो अच्छा एक चीज़ और है कि बुक में आपको कहें solve करेगा लिख ऊल्ड़ करेगा अगर रिषयो निकालना है supporting, V रिपाने के फाइदा नहीं है इसे में सुल्व कर रहे हैं तो इसे में सुल्व कर रहे हैं अब क्या निकालना है लो पता कीजिए तो बाइंग बली तो जू जीरो ही रहिसा ना ऐबस और फाइब भाइंग यह लिए एंड टू प्लस इन चार प्लस पार्च नवाई थरी अने की थिरी नौवाई थरी इसका मतलत क्या आगे बच्छों त्री इसका मतल्ला अक्टा जो पॉंट बनेगा वह 3,0 बनेगा पॉंट क्या बनेगा बच्छा आपको फिदी को माई जीडिव हैं दा पॉंट इ पॉइंट इस पीजिए इस त्ट पास वीजिए यहां हमारे पास ने कल गया हमारे पास क्या नहीं कल गया पॉंट ऑप इंडर्सेक्शन के लिए और यह काफी इंपॉर्ट पॉस्ट था बच्चों इसी टाइप पे हम एक और कोर्शन नहीं तरह बढ़ते हैं नेक्स कोर्शन भी आपका रेश्यो निकालना है ये को तो थोड़ा अलग है तो क्या है तो इस तरह से 3x plus 5 minus 9 is equal to 0 divide the line segment joining the point this or this अच्छा यानि कि एक line segment है हमारे पास इस तरह से 1,3 और 2,7 हाना एक line segment इस तरह से 1,3 2,7 उसको कौन line डिवाट कर बद चो ये line डिवाट कर रहा है ये line क्या कर रहा है तो ये हमारा line बनेगा ना 3x plus 2 minus 9 is equal to 0 तो ये वाला line इस line को यहाँ पे डिवाट कर रहा है तो ये ratio find out करने के लिए बोल रहा है बच्छों क्या find out करने के लिए बोल रहा है तो ये line इस तरह से है ये line इस तरह से divide the line single joining divide the line single joining 1,3 and 2,7 1,3 and 2,7 को divide करना है तो आपको पता करना है कि ये line join हुआ ये वाला line इस point को कितना ratio में divide कर रहा है ये point क्या point है नों he intersection point क्या point बत्च दूरोल इंटरेक्षेOn.it SO एक बात बताओ बच्चोचना मालेते हैं X1 आपके पास क्या है सब सबसे पहले लिख सेगा X1 X Y1 3 X2 क्या है X2 X2 Y2 क्या है 7 आप पहले मेंशन कर दे X1 1 Y1 Y1 3 X2 2 Y2 7 M नहीं पता M नहीं पता X का जो value होगा X का जो value हो क्या होगा M X2 M X1 X1 दिभाइड वाइ M पलस N M का value तो नहीं पता X2 का value 2 तो 2 M X1 का value X1 का value 1 तो आप लिख देंगे सुर्फ M क्योंकि X1 तुब नहीं राजागा और M पलस N चो हमारा क्या होगा M पलस N ही होगा ये होगा हमारा X का value ये जो point P है पी कोड़न निकला X और Y, पी कोड़न क्या निकला X और Y, तो क्या ये P point, A, B पे तो हैं ही है, इस line पे भी है, हाणा, तो खाएंगे Sir, P point intersection point है, और P intersection point इस तरह सी दोनों line के लिए common point है, तो नोन आने के लिए क्या है, बच्छो, common point है, यानि P point इस line को satisfied करेगा, P point इस line के क्या करेंगा, बच्छो, satisfied करेगा, यानि कि इस line पे जो भी point है, सब equation satisfied करेंगे, हाणा, चाहिए point हो, चाहिए point हो, चाहिए point हो, चाहिए point हो, Class 9 ने में पढ़े था ना, कि कोई भी line पे, अगर line बना दिए, इस लाइन को अगर ड्रा कर दिए इस लाइन पे हर एक पॉइंट जितना गी पॉइंट है इस इक्वेशन क्या करता है सबस्पाइट करता है इसको क्या करेगा सबस्पाइट करेगा तो हम लिखेंगे कि इस एए पी इज लाइ और थी एक्स प्लेस फोर वाई मानस धाल सकर णे और इसको सट्सपाइट करेगा मतलब हार ऑख थी में आपना सकते हैं एक्स अफ्लाइ कर शक्ते हुआ हुइंक तो दोनों common value होगा तो X to value आपको पास क्या हो गया 2M plus M M plus N और Y क्यों है लो 7M plus 3M M plus N minus 9 is equal to 0 अब इसको आपसॉल्ब कीजिए इसको आपसॉल्ब कीजिए जो आग है जो आपका अंसर चली करते हैं चली करते हैं 6M plus 3M M plus N 7M plus 3M M plus N is equal to 9 plus क्यों माने सिग्या LCM M plus N 6M 3N 7M 3N 9 13M 6N यह गया 9M यह दो इसके मल्टिप्लाइ कर दें तो 9M plus 9N यह इधर आया 13M minus 9M और यहां से गया हमारा 9N minus 6N हाना यह हो गया 4M is equal to 3N यहीं की M upon N is equal to 3 ratio 4 M upon N is equal to क्या आगे बच्चों मार पस 3 ratio 4 तो यही आपका required answer हो गया M ratio N is equal to क्या हो गया 3 ratio 4 तो इसमें concept क्या था बच्चों? concept यह था किसर अगर यह point है और P इसको divide कर रहा है तो हम P का value निकाल लिए formula से अब चुकि P Islam को भी exist करेगा तो Islam का एक्सवर वाय को value है satisfied करेगा क्यों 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 P उसमें like कर रहा है तो P like कर रहा है तो हम value put कर दिए एक्सवर वाय का solve कर लिए M ratio 1 अगर आप चाहते हैं तो यहां पर के भी मान के सपोच कर सकते थे हाना कि के रेशियो बन सपोच कर के के बना दे तुस्से बन जाता है तो चली बच्चों की तरह बढ़ते हैं तो नेक्स कोचन क्या है if A, B, C are the vertex of triangle ABC अच्छा ABC का दिया हुए vertex of triangle ABC है find the length of the median through A अच्छा through A, A के through हमें median का length निकालना है बच्चों क्या निकालना है A के through median का length निकालना है तो सबसे पर इसका figure अटरूर कर लें A, B, C, AD को माले median लेट, AD is median, अब बच्चों, अगर AD median है अगर AD क्या बच्चों, median AD में find out करना हमें, अगर AD median है तो D हमारा midpoint होगा अगरे median को दो definition नहीं होता ना, the line segment joining midpoint of a side and opposite vertex and opposite vertex इसका definition लिखेगा, तो median के definition क्या, line segment the line segment joining the line segment joining midpoint of a side of a triangle to the opposite vertex and ampere baka a बाइब इसको अब नो है निकाल रहे हैं, D is midpoint of midpoint of BC, हाना, तो basic निकाल रहे हैं, तो इंदनों काड़ करो, पांच पलास एक छे, निकाल रहे हैं, और इसको इसको add करो, minus 1, plus 1, divide by 2, निकाल रहे हैं, यह तो 0 ही हो गया, 0 रहे हैं, अब हमें finite करना है, क्या, इसका point पता चल गया है, क्या, 3,0, अब हम निकालना, distance AD, distance AD, एक अमेली क्या है बच्चो, हाना, AD को अगर हम distance निकालते हैं, तो under root, minus 1, minus 3, तो minus 4 का होल स्कार, plus, 3 minus 0 का होल स्कार, 3 का होल स्कार, यानि 16 plus 9, 25, यानि कि 5 उनिट, क्यों निट आगे बच्चो, 5 उनिट, हाना, तो इसमें जादा कुछ concept था नहीं, यानि क्या आपको निकालना था, length of median, तो median कैसे निकलेगा, पहले midpoint निकाल लिएगा, तब midpoint कैसे निकलेगा, तो यह formula से, हाना, यह वो क्या आगा formula बच्चो, midpoint का formula हो गया, जब midpoint का formula क्लियर है, तो हान से हम निकाल लिए, यह x और y का value, और यह x, y क्या बना देगा, point d बना देगा, 3,0 और ad का distance निकाल लेगे, हाना, distance formula हमें क्या फाइदा कर लेगे, उसको बना करके जल्दे से, send कर दीजिए,